तो हेलो, मेरा नाम है अभिषेक और स्वागत करता हूं एक बार फिर आपके प्यारे चैनल Jrtutorials में। जैसा कि आपको पता है कि हमने ऑलरेडी ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का बायोलॉजी का बैच शुरू कर दिया और हमारे दो लेसन ऑलरेडी कंप्लीट हो चुके हैं, ठीक है। तो अगर आपने अभी तक नहीं देखा है वो दो लेसन तो जाके देख लेना। आज हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं लेसन नंबर थ्री, ठीक है, जिसका मैं आज लेकर आ गया हूं फर्स्ट लेक्चर। लेसन नंबर थ्री का नाम क्या है? Inheritance and variation, ठीक है। उससे पहले मैं आपको एक चीज बता दूं कि अगर आपने मेरा Instagram पे जाके मुझे फॉलो नहीं किया तो आप वहां पे भी जाके मुझे फॉलो कर सकते हो। अगर मेरे पूरे सेशंस पढ़ते समय आपको कोई भी डाउट आता है तो आप डायरेक्टली मुझे Instagram पे मैसेज कर सकते हो, ठीक है। इतनी बातें क्लियर है, आगे बढ़े, ठीक है। चलो आज आज हमको पढ़ना है Inheritance और Variation. ये छोटा सा लेक्चर होगा, ज्यादा बड़ा लेक्चर नहीं होगा, जिसमें मैं आपको थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दूंगा कि Inheritance क्या होता है, Variation क्या होता है, ठीक है। इतनी बातें हम लोग करेंगे। और सॉरी बच्चों, अगर मेरी थोड़ी सी एनर्जी कम लग रही होगी तो मुझे एक्चुअली थोड़ा सा फीवर है और थोड़ा सा कोल्ड हुआ है, बट आपके प्यारे प्यारे मैसेजेस देख के ऐसा मन करता है अंदर से कि नहीं, हमारे बच्चों के लिए हमें वीडियोस बनाने ही बनाने, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं आज का लेसन। सबसे पहले हम लोग को पता करना है कि Inheritance क्या होता है। Inheritance आप लोग ने सुना होगा कि जब भी किसी घर पे एक नया बेबी बॉर्न होता है, आप लोग ने देखा होगा कि नया बेबी बॉर्न हुआ तो तीन चार औरतें आ जाती है और बोलती है कि देखो इसकी जो शक्ल है, ठीक है, इसकी जो नाक है ये इसके पापा से रिजेंबल करती है, इसकी जो कान है इसके मम्मी से रिजेंबल करती है। ऐसी चीजें आपने सुनी होंगी अपने आसपास में, ठीक है। इसका मतलब क्या है, जो कान है, जो नाक है, इनके जो स्ट्रक्चर है, ये सारे क्या है, कैरेक्टर्स है हमारे बॉडी के। सही बात है, हमारे बॉडी के क्या, क्या ये सारे क्या है, कैरेक्टर्स है। और ये जो सारे कैरेक्टर्स है, अगर ये मेरे पेरेंट्स से रिजेंबल कर रहे हैं मेरे अंदर, इसका मतलब वो सारे कैरेक्टर्स क्या है, उन, उनसे ट्रांसफर हुए हैं मेरे अंदर। सही बात है। अगर मेरी जो आंखें हैं वो मेरे पापा की तरह दिख रही है, इसका मतलब उनके जो अंदर के जो कैरेक्टर्स थे वो क्या हो गए, ट्रांसफर हो गए मेरे अंदर, ठीक है। इस चीज को ट्रांसफर ऑफ कैरेक्टर, किस किसका किसका ट्रांसफर हो रहा है, कैरेक्टर का ट्रांसफर हो रहा है from one generation to another generation, ठीक है। मेरे पापा के एक जनरेशन था, उस, उस जनरेशन से मेरे अंदर क्या हुआ, कैरेक्टर ट्रांसफर हो गया, ठीक है। इस चीज को ही हम लोग क्या कहते हैं, Inheritance, ठीक है। तो यहां लिख दूं, what is mean by inheritance, transfer of character, ठीक है। अब हम लोग ने पढ़ा हुआ है कैरेक्टर कैसे बनता है, कैसे आपकी बॉडी के कैरेक्टर्स दिखते हैं। हम लोग ने टेंथ स्टैंडर्ड में ऑलरेडी पढ़ा हुआ है, फर्स्ट लेसन याद करो टेंथ स्टैंडर्ड का, प्रोटीन सिंथेसिस, ठीक है। एक डीएनए की छोटी सी पार्ट होता है जो आरएनए बनाता है, जिसे हम लोग जीन कहते हैं, याद है। डीएनए का वो पार्ट जो आगे चल के क्या बनाए, एक छोटा सा प्रोटीन बना सके, आरएनए बना सके, उसे हम लोग क्या कहते हैं, जीन, ठीक है। तो वो जीन आगे चल के क्या बनाएगा, आरएनए बनाएगा, और उस आरएनए से आगे चले क्या बनता है, प्रोटीन बनता है। और वही प्रोटीन का रिजल्ट होता है ये कैरेक्टर्स जो हमें हमारे बॉडी में दिखते हैं। जो जैसे मेरे बालों का एक कलर है तो मेरे बाल क्या है, कैरेक्टर है, ठीक है। बालों का कलर क्या है, कैरेक्टर है। मेरे स्किन का कलर एक कैरेक्टर है, ठीक है। मेरे आंखों का कलर एक कैरेक्टर है। तो ये सारी चीजें क्या हो रही है, ट्रांसफर हो रही है। क्या हो रही है, ये सारी चीजें ट्रांसफर हो रही है फ्रॉम वन जनरेशन, एक सेकेंड, From one generation to another generation, ठीक है, या फिर नेक्स्ट जनरेशन बोल सकते हैं। वन जनरेशन से अनदर जनरेशन में जो चीजें, जो कैरेक्टर ट्रांसफर हो रहे हैं, उस चीज को हम लोग क्या कहेंगे? Inheritance, ठीक है। इसी Inheritance को हम लोग हेरिडिटी भी कहते हैं, तो ये भी याद रखना। हेरिडिटी अगर आपकी बुक में आ जाए, ठीक है, अगर आपके एग्जाम में हेरिडिटी क्वेश्चन आ जाए तो डरना नहीं है। Inheritance और हेरिडिटी का मतलब क्या होता है? बिल्कुल बिल्कुल सेम होता है। क्या मैंने बताया? Transfer of character from one generation to another generation, ठीक है, या फिर फ्रॉम पेरेंट्स टू ऑफस्प्रिंग। इतनी बातें क्लियर है। अब नेक्स्ट हमारे पास टर्म है Variation. अब Variation का मतलब क्या होता है? अब देखो, जैसा कि मैंने आपको बताया कि वो आंटियां बोलती थी कि इसकी नाक इसके पापा जैसी दिखती है, लेकिन क्या वो बच्चा, ठीक है, जो बॉर्न हुआ है, वो क्या पूरा का पूरा अपने पापा से रिजेंबल करता है क्या? थोड़ा सोचो, क्या उसका जो स्ट्रक्चर है, उसका जो फेस है, वो पूरा का पूरा रिजेंबल करता है उसके पेरेंट्स से? बिल्कुल नहीं, ठीक है। कुछ कुछ उसके अंदर डिफरेंस भी तो आते हैं, उन डिफरेंसेस को हम लोग क्या कहते हैं? Variation. समझ में आई बात? क्या है variation? Variations are the difference in character. Variation क्या होते हैं? These are the difference in character from parents to offspring. तुम्हारे पेरेंट्स के अंदर जो कैरेक्टर थे वो कैरेक्टर और तुम्हारे अंदर कुछ ऐसा डिफरेंस क्रिएट हो गया है, उस चीज को हम लोग क्या कहेंगे? Variation, ठीक है। इसको सबसे पहले डिस्कवर किया था एक साइंटिस्ट ने जिनका नाम था जॉर्ज मेंडल, ठीक है। बहुत ही फेमस साइंटिस्ट है, आप लोग ने इसका एक्सपेरिमेंट पढ़ा होगा ऑलरेडी, टेंथ स्टैंडर्ड में या नाइन्थ स्टैंडर्ड में पढ़ा होगा, ठीक है। तो इनका इन्होंने कब एक्सपेरिमेंट किया था? पहले बात ये जान लो कि ये जन्म कहां पे हुए थे, ठीक है। ये ऑस्ट्रिया में जन्म हुए थे। ऑस्ट्रिया एक यूरोपियन देश में, यूरोपियन देश है, ठीक है। वहां पे एक कंट्री है ऑस्ट्रिया नाम की, वहां पे इनका जन्म हुआ था। किस दिन जन्म हुआ था, कौन से ईयर में जन्म हुआ था, हम लोग को जानने की जरूरत नहीं है क्योंकि वो हमारे एग्जाम में नहीं आने वाला, ठीक है। इन्होंने एक्सपेरिमेंट किया था गार्डन पी के ऊपर, ठीक है। किसके ऊपर एक्सपेरिमेंट किया था? गार्डन पी के ऊपर। अब पी प्लांट आपको पता है, ठीक है, मटर के दाने होते हैं ना पी प्लांट, ठीक है, आप लोगों ने देखा होगा। तो दो टाइप के पी होती है, एक गार्डन पी और एक स्वीट पी, ठीक है। जो जनरली हम लोग स्वीट पी को खाते हैं, तो गार्डन पी होती है, उसके ऊपर एक्सपेरिमेंट किया था। कभी भी स्वीट पी लिख के नहीं आएंगे, ठीक है। तो किसके ऊपर एक्सपेरिमेंट हुआ था? गार्डन पी प्लांट के ऊपर एक्सपेरिमेंट हुआ था, ठीक है। इसे ही साइंटिफिक लैंग्वेज में पाइसम सटाइवम कहते हैं, पाइसम सटाइवम, ठीक है। तो ये बातें आपको पता होनी चाहिए किसके ऊपर एक्सपेरिमेंट हुआ था, ठीक है। इन्होंने कब एक्सपेरिमेंट किया था ये भी आपको पता होना चाहिए। तो इन्होंने एक्सपेरिमेंट किया था 1856 से लेके 1863 तक, ठीक है। 1856 से लेके 1863 तक अराउंड अराउंड सेवन इयर्स का इनका एक्सपेरिमेंट था, ठीक है। और आगे चल के इन्होंने उस चीज को जो इन, जो, जो इनका रिजल्ट निकला ना, उसको इन्होंने 1865 में पब्लिश कर दिया। 1865 में क्या कर दिया? पब्लिश कर दिया वहां की एक लोकल न्यूज़पेपर के अंदर। इतनी बातें क्लियर, क्योंकि उस टाइम पे इंटरनेट वाला जमाना नहीं था, उस टाइम पे फेसबुक नहीं हुआ करते थे, इंस्टाग्राम नहीं हुआ करते थे, बस एक न्यूज़पेपर चलता था। तो लोकल न्यूज़पेपर में इन्होंने क्या किया, अपना जितना भी डिस्क्रिप्शन था, जितना भी इन्होंने इन्वेंशन किया था, डिस्कवरी किया था सॉरी, वो सारी चीजें क्या किया इन्होंने पब्लिश कर दिया कभी 1860 फाइव में। इतनी बातें क्लियर है, ठीक है। इन्होंने उस टाइम पे ये सारी चीजें डिस्कवर कर दी थी जिस टाइम पे एक्चुअल क्रोमोसोम डिस्कवर नहीं हुआ था, एक्चुअल जीन डिस्कवर नहीं हुआ था, उस टाइम के उससे पहले ही, ठीक है, उस टाइम के पहले ही इन्होंने डिस्कवर कर दिया कि हाँ भाई कुछ ऐसी चीजें हैं जो ट्रांसफर हो रही हैं एक पेरेंट से एक ऑफस्प्रिंग के अंदर। आज हमें पता है कि वो सारी चीजें क्या होती हैं, जीन, लेकिन इन्होंने उस चीज का नाम दिया था फैक्टर। इन्होंने क्या नाम दिया था, फैक्टर, की एक फैक्टर है वो ट्रांसफर हो रहा है एक पेरेंट से दूसरे जनरेशन में। इतनी बातें क्लियर है, ठीक है। लेकिन देखो इन्होंने इतना सारा अच्छा काम तो कर दिया, इतना बड़ा काम कर दिया जिसकी वजह से आज इनको फादर ऑफ जेनेटिक्स भी कहा जाता है। लेकिन जब तक ये जिंदा थे ना बच्चों, ठीक है, तब तक इनको ये रिकॉग्निशन नहीं मिल पाई। जब तक ये जिंदा थे तब तक इनको ये रिकॉग्निशन नहीं मिल पाई। जनरली ये एक मॉन्क थे। मॉन्क मतलब समझते हो आप लोग, मॉन्क मतलब ऐसे लोग होते हैं जो अपनी मतलब मोह माया से दूर हो जाते हैं, ठीक है, ये सारी चीजें छोड़ देते हैं और जाके एक चर्च में बैठ जाते हैं, वहां करते हैं, ठीक है। तो ये एक मॉन्क थे। साथ ही साथ उस मॉन्क के पीछे एक स्कूल था जिसके अंदर ये टीच भी करते थे, पढ़ाते भी थे, क्योंकि ये बहुत ही ज्यादा स्कॉलर भी तो थे, ठीक है। तो ये एक मॉन्क थे जो क्या करते थे, बच्चों को पढ़ाते थे। तो और इन्हीं इनके चर्च के सामने एक छोटा सा गार्डन था जिसके जिसके अंदर ये गार्डन पी उगता था, ठीक है। तो इन्होंने देखा कि यार उस टाइम पे क्या माना जाता था कि अगर, ठीक है, अगर एक मेल की हाइट, एक मेल की हाइट क्या है, बड़ी है, ठीक है, और एक फीमेल की हाइट छोटी है, ठीक है, तो उन दोनों का जब बच्चा होगा तो वो मिडल हाइट का होगा, ऐसा माना जाता था उस टाइम पे, ठीक है। लेकिन जब इन्होंने गार्डन पी को देखा तो इन्होंने क्या देखा कि यार गार्डन पी के अंदर सिर्फ दो ही कैरेक्टर हम लोग को देखने मिल रहे हैं, या तो गार्डन पी के जो हाइट है वो टॉल है, ठीक है, बड़ी हाइट वाले प्लांट देखने मिल रहे हैं, या तो छोटी हाइट वाले प्लांट देखने मिल रहे हैं, उसके बीच का कोई हम लोग को कैरेक्टर देखने ही नहीं मिल रहा है। जब इन्होंने ये चीज नोटिस की तो इन्होंने अपने सीरीज ऑफ एक्सपेरिमेंट को कंडक्ट करना शुरू कर दिया, ठीक है। ये कंडक्ट कब तक किया था इन्होंने, 1856 से लेके 1863 तक, ये सात साल का एक्सपेरिमेंट उन्होंने किया था। इसके ऊपर एमसीक्यू के क्वेश्चन आ सकते हैं, ठीक है। फिर आखिरकार इन्होंने 1865 में 1865 में जाकर ये सारी चीजों को लोकल न्यूज़पेपर में पब्लिश कर दिया, ठीक है। लेकिन ये फिर भी रिकॉग्नाइज नहीं हो पाए। तो कुछ क्वेश्चंस है जो जनरली पूछे जाते हैं आपको, कुछ क्वेश्चंस के हमें आंसर पता होना चाहिए, ठीक है। सबसे पहला क्वेश्चन है कि why he selected the pea plant, pea plant ही क्यों सिलेक्ट किया भाई, और भी तो बहुत सारे एनिमल्स है, बहुत सारे प्लांट्स है, तो इन्होंने पी प्लांट को ही क्यों सिलेक्ट किया, ठीक है। सबसे पहला रीजन क्या है कि it has a contrasting character. Contrasting character मतलब ऐसे कैरेक्टर जिसके सिर्फ दो ही ट्रेट देखने मिलते हैं, या तो वो बड़ा होगा या तो वो छोटा होगा, ठीक है, या तो वो टॉल होगा या तो वो ड्रॉप होगा, उसके बीच का कोई कैरेक्टर देखने नहीं मिलेगा, ठीक है, तो ज्यादा कंफ्यूजन नहीं होगी, इसलिए इन्होंने क्या सिलेक्ट किया, पी प्लांट सिलेक्ट किया, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, लार्ज नंबर ऑफ सीड्स, ठीक है। अगर एक जनरेशन आती है जब पी प्लांट की तो उसके अंदर बहुत ज्यादा नंबर ऑफ सीड्स मिलते हैं, जिसकी वजह से हम लोग का सैंपलिंग साइज बढ़ जाता है, ठीक है। फॉर एग्जांपल मेरे को छह सीड मिल गया फर्स्ट जनरेशन में, अब मैं छह सीड को क्या कर दूंगा, प्लांट कर दूंगा। अब उसके अंदर से जितने भी प्लांट उगेंगे मैं क्या करूंगा, उस चीज को नोट कर लूंगा कि हाँ भाई इसके अंदर ये हो रहा है, इसके अंदर ये हो रहा है, ठीक है। तो बहुत ज्यादा नंबर ऑफ सीड्स भी मिलते थे किसके अंदर, पी प्लांट के अंदर। इतनी बातें क्लियर है। नेक्स्ट क्या है, ये एनुअल प्लांट है, ठीक है। जो गार्डन पी प्लांट है ये क्या है, एनुअल प्लांट है, मतलब इसको कभी भी उगाओ तो ये आपको रिजल्ट दे देगा। बाकी किसी प्लांट की तरह नहीं है कि इसको आपको एक साल या दो साल रुकना पड़ेगा इसके रिजल्ट के लिए। लो भाई मेंडल ऐसा बैठा हुआ है और वेट कर रहा है कि यार कब पी उगेगा, कब पी उगेगा, ऐसा बिल्कुल नहीं भी नहीं है, ठीक है। ये क्या है, एनुअल प्लांट है। एनुअल प्लांट मतलब क्या कि ये साल में कभी भी उगाओ, ये उस टाइम पे क्या हो जाएगा, उग जाएगा। तो इनका एक्सपेरिमेंट थोड़ा सा क्या हो गया, फास्ट हो गया, ठीक है। तो ये एक आंसर मिल गया हम लोग को। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग को पता करना है कि why he was so successful, ठीक है। इनका जो टेक्निक था ये इतना ज्यादा सक्सेसफुल कैसे हो गया। सो, सबसे पहला जो मैंने अभी आपको बताया कि they have a large sampling size. ये ऐसा नहीं था कि एक ही बार रिजल्ट निकालते थे और वही लिख देते थे कि हाँ भाई यही हुआ है। ये बहुत ज्यादा बार ट्राई करते थे चीजों को, ठीक है। एक ही रिजल्ट को बहुत ज्यादा बार उसको वेरीफाई करते थे, जिससे जो भी आंसर आता था वो बहुत ही ज्यादा श्योर शॉट था। इतनी बातें क्लियर है। Next, he use the mathematics and experiment, ठीक है। ये ये इन्होंने क्या किया, अपने एक्सपेरिमेंट्स के लिए मैथमेटिक्स का यूज यूज किया। अब आपको पता है मैथमेटिक्स में एक जनरल सा फॉर्मूला होता है जिसमें आप कोई भी इनपुट डालो तो वो आपको क्या दे देगा, एक वैल्यू दे देगा, एक कांस्टेंट वैल्यू दे देगा, सही बात है। इसलिए इन्होंने क्या किया, मैथमेटिक्स का यूज किया अपने एक्सपेरिमेंट के लिए, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, meticulous records of the result, ठीक है। इनका जो भी रिकॉर्ड आता था उसका बहुत ही ज्यादा नंबर ऑफ इन्होंने ये रिकॉर्ड बना के रखते थे। अच्छा इस जनरेशन में ये हुआ था, इस जनरेशन में ये हुआ था, और उसके हिसाब से ही, ठीक है, उस सारे जनरेशन, उस सारे रिकॉर्ड्स के हिसाब से ही अपने इन्होंने लॉ ऑफ डोमिनेंस दिए थे, ठीक है, सॉरी लॉ ऑफ Inheritance दिए थे, जो अभी हम लोग आगे चल के पढ़ेंगे इस लेसन में। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर हमें करना है कि why his work was remain unrecognised, ठीक है। इनका जो इतना अच्छा काम था, इतनी सारी चीजें इन्होंने की थी, लेकिन क्यों इनको किसी ने भाव नहीं दिया। सबसे पहली बात कि उस टाइम पे, जिस टाइम पे ये एक्सपेरिमेंट कर रहे थे, उस टाइम पे ना इंटरनेट जैसी चीजें नहीं थी। कब मैंने बताया आपको 1856 की बात हो रही है, तो 1856 में ना Instagram था, ना ही फेसबुक था, ना ही व्हाट्सएप था, ये सारी चीजें नहीं अवेलेबल थी ना। तो अपना जो कम्युनिकेशन वाला टेक्निक था, ठीक है, अगर आपको एक चीज दूसरी जगह पर फैलानी है तो बहुत ही स्लो थी उस टाइम पे। और इन्होंने जो अपना रिसर्च है वो लोकल न्यूज़पेपर में पब्लिश किया था, तो इतना ज्यादा इनका जो रिसर्च है वो बाकी साइंटिस्ट तक पहुंच नहीं पाया। तो सबसे पहला रीजन वही हो जाएगा, जो कम्युनिकेशन है वो वाज not so good, ठीक है, कम्युनिकेशन उतनी अच्छी नहीं थी। नेक्स्ट क्या है, using of mathematics for the biology was not well accepted by the biologist, ठीक है। जो बायोलॉजिस्ट जो उस टाइम पे थे वो लोग बोल रहे थे कि यार क्या ये बात है यार, तुम लोग तो बायोलॉजी में मैथ्स क्यों घुसा रहे हैं, ये चीजें एक्सेप्ट नहीं की गई उस टाइम के बायोलॉजी बायोलॉजिस्ट के द्वारा, ठीक है, क्योंकि उन्होंने क्या यूज किया था, मैथमेटिक्स यूज किया था। अभी आगे, आगे हम लोग पढ़ेंगे, इन्होंने एक, एक मैथमेटिक्स का फॉर्मूला यूज किया था पुनेट स्क्वायर का, ठीक है, वो हम आगे, आगे पढ़ने वाले हैं। नेक्स्ट क्या था, idea of contrasting character was not accepted, ठीक है। कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर मैंने अभी आपको बताया कि ऐसे कैरेक्टर्स मतलब ऐसे ऑर्गेनिज्म जिनके अंदर सिर्फ दो ही ऑर्गेनिज्म, दो ही कैरेक्टर मिलते हैं हम लोग को, या तो वो प्लांट क्या होगा लंबा होगा, या तो प्लांट क्या होगा छोटा होगा, ऐसे दो ही कैरेक्टर्स मिलते हैं। लेकिन ऐसा हर ऑर्गेनिज्म में देखा नहीं जाता, ठीक है। ऐसा तो नहीं है कि अगर हम लोग ह्यूमंस की बात करें तो ऐसा तो नहीं होता कि एक छह फीट का ह्यूमन है और एक पांच फीट का है, उसके बीच के कोई हम लोग को हाइट देखने ही नहीं मिलती, देखने मिलती है ना, फाइव पॉइंट वन, फाइव पॉइंट टू, हर बहुत सारे हाइट के ह्यूमन बींग हम लोग हम लोग को देखने मिलते हैं। तो उस टाइम के साइंटिस्टों ने जो भी बायोलॉजिस्ट थे उन्होंने ये जो कैरेक्टर था, कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर वाला कॉन्सेप्ट था, उसको भी एक्सेप्ट नहीं किया। साथ ही साथ वो जो फैक्टर की बात कर रहे थे ना, जो मैंने आपको बताया कि जो मेंडल फैक्टर की बात कर रहे थे कि कुछ ना कुछ ट्रांसफर हो रहा है, एक फैक्टर ट्रांसफर हो रहा है एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन के अंदर, तो वो फैक्टर का फिजिकल प्रूफ, ठीक है, उस फैक्टर का फिजिकल प्रूफ नहीं दे पाए कि भाई साइंटिस्टों ने बोला कि अच्छा आप बोल रहे हो कि फैक्टर ट्रांसफर हो रहा है तो दिखाओ हमें कौन सा फैक्टर ट्रांसफर हो रहा है, तो ये अपने आ, कोई भी फिजिकल प्रूफ नहीं दे पाए कोई भी फैक्टर्स के, ठीक है। इतनी बातें क्लियर है तो आपको समझ में आ गया होगा। ये तीन क्वेश्चन, ये तीन क्वेश्चन में से कोई एक क्वेश्चन हमेशा आ जाता है बोर्ड के एग्जाम में, तो आपको याद रखना है ये सारी चीजें, ठीक है। मैंने जनरली आपको शॉर्ट में लिखवाया है, लेकिन आपको थोड़े थोड़े बड़े बड़े पॉइंट बना के आंसर लिखने हैं, ठीक है। दो से तीन मार्क्स के लिए आता है ये सारी चीजें। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें तो अब अगर आपको मेंडल का एक्सपेरिमेंट पढ़ना है, ठीक है, अगर आपको मेंडल का एक्सपेरिमेंट पढ़ना है तो कुछ आपको मेंडल की भाषा समझनी पड़ेगी, ठीक है। मेंडल कुछ भाषाओं में बात कर रहा है, कुछ वर्ड्स में बात कर रहा है, उन वर्ड्स को आपको पता करना बहुत ही ज्यादा जरूरी है, उन टर्मिनोलॉजीज को आपको पता करना बहुत ही ज्यादा जरूरी है, ठीक है। तो ये सारे टर्मिनोलॉजीज मैं आपके लिए लिख कर आया हूं और मैं आपको समझाऊंगा कि हर एक टर्मिनोलॉजी का मतलब क्या होता है, ठीक है। इतनी बातें समझ में आ रही है, लेट्स समझ आ जाओ, समझते हैं। देखो यहाँ पे हम सबको पता है कि हमारे बॉडी के अंदर two pair of chromosomes present होते हैं। जैसे अगर मेरी बात करूं तो मेरे अंदर 46 क्रोमोसोम है, जिसमें से 23 क्रोमोसोम मेरे फादर के अंदर से आए हैं, 23 क्रोमोसोम मेरे मदर के अंदर से आए हैं। सेकंड लेसन में हम लोग ने पढ़ा है ना, तो ठीक है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में हम लोग ने पढ़ा है कि 23 क्रोमोसोम स्पर्म्स लेके आता है, 23 क्रोमोसोम्स ओवम लेके आते हैं, और वो दोनों जुड़ते हैं तो एक जाइगोट बन जाता है, जिससे आगे चल के एक बेबी बनता है। सही बात है। तो अगर मैं बात करूं एक लोकस की, जैसे ट्वेंटी क्रोमोसोम है, तो अगर मैं बात करूं, मैं अगर मैं ऐसा बोलूं कि टेंथ नंबर का क्रोमोसोम की बात कर रहा हूं मैं, तो टेंथ नंबर पे एक्चुअल में दो क्रोमोसोम होंगे, ठीक है। टेंथ नंबर पे एक्चुअल में कितने क्रोमोसोम होंगे, तो टू क्रोमोसोम्स होंगे, क्योंकि we are two N, we are diploid, ठीक है। तो अगर मैं बात करूं तो क्रोमोसोम्स हमेशा पेयर में प्रेजेंट होते हैं। क्रोमोसोम्स हमेशा किसमें प्रेजेंट होते हैं, पेयर में प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। इन पेयर्स वाले क्रोमोसोम, अब इसके अंदर क्या प्रेजेंट होगा बताओ जरा, क्रोमोसोम के अंदर क्या प्रेजेंट होता है, डीएनए, ठीक है। इसके अंदर क्या प्रेजेंट होगा, यहाँ पे डीएनए प्रेजेंट होगा। तो ऐसे अब देखो, इसके अंदर भी सेम डीएनए प्रेजेंट है, इसके अंदर भी सेम डीएनए प्रेजेंट है, ठीक है, पास पास वाले क्रोमोसोम है, ठीक है। अगर इस पोजीशन में बात करूं, अभी देखो डीएनए का एक छोटा सा पार्ट क्या होता है, जीन, सबको पता है, ठीक है। डीएनए का वो पार्ट जो आगे चल के आरएनए बना दे और वो आरएनए आगे चल के प्रोटीन बना दे, उस हम लोग उस पार्ट को हम लोग क्या कहते हैं, जीन, सही बात है। तो इस जीन को फॉर एग्जाम्पल इस पोजीशन पे, ठीक है, इस वाले पोजीशन पे मेरे आई कलर का जीन है, ठीक है, फॉर एन एग्जांपल कि इस वाले पोजीशन पे क्या प्रेजेंट है, मेरी आई कलर का जीन है, मतलब ऐसा जीन प्रेजेंट है जो आगे चल के ऐसा प्रोटीन बनाएगा जो मेरी आंखों को कोई एक कलर देगा। जैसे मेरी आंखों का कलर ब्राउन है तो ये आगे चल के कौन सा कलर बनाएगा, ब्राउन कलर बनाएगा, सही बात है, ठीक है। तो इसके बाजू वाले क्रोमोसोम में, ठीक है, इसके बाजू वाले क्रोमोसोम में उसी पॉइंट पे, जिस पॉइंट पे ये वाला जीन प्रेजेंट है ना, उसी पॉइंट पे यहां पे भी जो जीन प्रेजेंट होगा ना, उसका भी काम सेम ही होगा, ठीक है, वो भी आई कलर का ही जीन बनाएगा। समझ में आ रही है मेरी बात, मैं क्या बोल रहा हूँ? सेम क्रोमोसोम है, क्रोमोसोम हमेशा डिप्लॉयड होते हैं, दो क्रोमोसोम हमेशा एक साथ प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। तो अगर एक क्रोमोसोम, ठीक है, अगर एक क्रोमोसोम किसी उस, उस क्रोमोसोम के किसी एक पॉइंट पे कोई आई कलर का जीन है, क्या है, आई कलर का जीन है, वो क्या कर रहा है, तुम्हारी आंखों को कलर दे रहा है, ठीक है। तो उसके बाजू वाले क्रोमोसोम के उसी पोजीशन पे सेम आई कलर का ही जीन प्रेजेंट होगा, ठीक है। सेम कौन सा प्रेजेंट होगा, आई कलर का ही जीन प्रेजेंट होगा। ऐसे क्रोमोसोम को हम लोग कहते हैं homologous chromosome, what we call homologous chromosome. इतनी बातें समझ में आ गई, ठीक है। होमोलोगस क्रोमोसोम मतलब समझ में आया कि ऐसे दो क्रोमोसोम जिनके अंदर सेम टाइप के डीएनए या फिर जीन प्रेजेंट हो। इतनी बातें समझ में आ गई। तो हमें समझ में आ गया कि अच्छा होमोलोगस क्रोमोसोम क्या होते हैं। अब मैं जब तुम लोगों को पॉइंट पॉइंट की बात कर रहा हूं कि इस पॉइंट पे ये वाला जीन प्रेजेंट है, इस पॉइंट पे ये वाला जीन प्रेजेंट है, इस पॉइंट को हम लोग कहते हैं locus. What we call, we call it as a locus. सही है। जैसे अगर आप सर्कल पढ़ते रहोगे ना, सर्कल लेसन आपने पढ़ा होगा टेंथ स्टैंडर्ड में, तो सर्कल क्या होता है, सर्कल किसी लाइन से नहीं बना हुआ है, सर्कल किसी सेगमेंट से नहीं बना हुआ है, सर्कल सर्कल किससे बना हुआ है, पॉइंट से बना हुआ है, ठीक है। सर्कल किससे बना हुआ है, पॉइंट से बना हुआ है, ठीक है। तो उस पॉइंट को हम लोग क्या कहते हैं, लोकस, ठीक है। वैसे ही इस क्रोमोसोम के अंदर, ठीक है, इस क्रोमोसोम के अंदर अगर मैं किसी पॉइंट की बात करूं कि अच्छा इस पॉइंट पे ये प्रेजेंट है, तो उस पॉइंट को हम लोग क्या कहेंगे, लोकस। इतनी बात समझ में आ रही है। तो हमारा लोकस भी क्लियर हो गया, लोकस क्या होता है, सही बात है, ठीक है। अच्छा ये वाला जो क्रोमोसोम, अच्छा ये वाला जो जीन है, ये आगे चल के क्या बना रहा था, मेरी आई का कलर बना रहा था, आई कलर का जीन बना रहा था, सही है, ये आई कलर का जीन है। इसका मतलब ये आगे चल के क्या करेगा, मेरी आंखों को कोई एक कलर देगा, ठीक है। मेरे क्या करेगा, मेरी आंखों को कोई कलर देगा, और मेरी आंखों का कलर क्या है, ये एक टाइप का कैरेक्टर है, ठीक है। कैरेक्टर समझ में आता है ना, जैसे मेरे बालों का कलर क्या है, ये एक कैरेक्टर है, सही बात है, ठीक है। तो अगर मैं कैरेक्टर की बात करूं, कैरेक्टर का मतलब क्या होता है, कैरेक्टर का मतलब क्या होता है, ठीक है। कैरेक्टर का सिंपल सा मतलब है आपके बॉडी के अंदर जो भी चीज किसी प्रोटीन से फॉर्म हो रही है, जैसे मेरे बालों का कलर, ठीक है, मेरे स्किन का कलर, स्किन का कलर किससे फॉर्म होता है, मेलानिन से फॉर्म होता है, ठीक है। बालों का कलर हो वो किससे फॉर्म होता है, कैरोटीन से फॉर्म होता है। इतनी बात समझ में आ रही है, ठीक है। तो ये सारे क्या है, एक टाइप के प्रोटीन है, और ये प्रोटीन बनते किससे, ये सारे प्रोटीन बनते किससे, ये सारे प्रोटीन बनते हैं आरएनए से, और आरएनए किससे बन रहा है, जीन से बन रहा है, सिंपल सी बात है। तो अगर ये वाला जीन क्या करेगा, मेरी आंखों को कलर देगा, तो ये आंखों का कलर क्या है, it is a type of a character. अब ये कैरेक्टर बहुत सारे टाइप्स के हो सकते हैं, कैरेक्टर समझ में आपको। फॉर एग्जांपल ये मेरी आंखों का कलर है, तो आंखों का कलर क्या है, कैरेक्टर, लेकिन ये कैरेक्टर बहुत सारे टाइप के हो सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं बोल रहा हूं कि किसी ह्यूमन की आई ब्लू कलर की है, तो वो भी एक कैरेक्टर है, ठीक है। किसी ह्यूमन की आई मैं बोल रहा हूं ब्लैक कलर की है, तो वो भी एक कैरेक्टर है। किसी ह्यूमन की आई मैं बोल रहा हूं ब्राउन कलर की है, तो वो भी क्या है, एक टाइप का कैरेक्टर है। तो ये कैरेक्टर बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के हो सकते हैं, ठीक है। जो कैरेक्टर है क्या हो सकते हैं, बहुत ही डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के हो सकते हैं। इन टाइप्स को क्या कहा जाता है, इन टाइप्स को हम लोग कहते हैं ट्रेट्स। क्या कहते हैं, ट्रेट्स। ट्रेट्स क्या हो गया, ठीक है, जैसे आई का कलर, अभी आई का कलर बहुत हो गया ना, अभी हम लोग बात करते हैं फॉर एग्जांपल स्किन के कलर के बारे में। यहाँ पे कोई एक जीन है, ये वाला कोई जीन है जो क्या कर रहा है, स्किन का कलर दे रहा है, स्किन को क्या दे रहा है, कलर दे रहा है। तो स्किन को कलर दे रहा है मतलब ये क्या है, एक टाइप का कैरेक्टर है। अब स्किन के कलर बहुत सारे टाइप के हो सकते हैं, बहुत सारे वेरियस शेड्स हो सकते हैं ना, कोई ब्लैक होता है, कोई थोड़ा सा शेडी होता है, फिर कोई थोड़ा सा आ, बोल सकते हैं ना गोरा सा होता है, ठीक है। तो अगर फॉर एग्जाम्पल मैं बात करूं ब्लैक की, ब्लैक क्या है, ये भी एक टाइप का स्किन का कलर है, ठीक है। फिर मैं बात करूं थोड़ा सा शेडी, शेडी मतलब समझते हो ना, थोड़ा सा सांवला, ठीक है। फिर मैं बात करूं थोड़ा सा व्हाइट, ठीक है। ऐसे चीजों को हम लोग क्या कहते हैं, these are the types of character, अलग अलग टाइप्स के कैरेक्टर है, इन्हीं चीज को हम लोग क्या कहते हैं, ट्रेट्स। इन्हीं चीज को हम लोग क्या कहते हैं, ट्रेट्स कहते हैं। इतनी बातें समझ में आ रही है, ठीक है, इतनी बातें समझ में आ रही है तो हम लोग को कैरेक्टर समझ गया क्या होता है और ट्रेट समझ गया क्या होता है, तो कैरेक्टर भी हमारा क्लियर हो गया, ठीक है, और हमारा ट्रेट्स भी क्लियर हो गया, ट्रेट्स भी हमें समझ गया, समझ में आ गया क्या होता है, ठीक है। अभी हम लोग बात कर रहे हैं एलील्स के बारे में। एलील्स क्या होती हैं, जरा ध्यान दो, ये चीजें थोड़ी सी मिटा रहा हूं मैं यहाँ पे क्योंकि मुझे थोड़ा सा स्पेस चाहिए, ठीक है। अभी इतनी बातें क्लियर है आपको। अभी हम हम लोग ने ये डिस्कस कर लिया कि कैरेक्टर क्या होता है, सही बात है, ठीक है। हम लोग ने ये डिस्कस कर लिया कैरेक्टर क्या होता है, हम लोग ने ये डिस्कस कर लिया ट्रेट क्या होता है। अब थोड़ा सा ध्यान से समझेंगे अलील्स क्या होता है। तो फॉर एन एग्जाम्पल, एक एग्जाम्पल लेते हैं हम लोग कि यहाँ पे यहाँ पे कोई एक ऐसा जीन प्रेजेंट है, ये वाला पोजीशन पे कोई ऐसा जीन प्रेजेंट है जो किसी प्लांट की हाइट बता रहा है, ठीक है, जिससे आगे चले क्या होगा, प्लांट की हाइट क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी, ठीक है। तो फॉर एग्जाम्पल ये वाला जो कैरेक्टर है ये क्या करेगा, प्लांट की हाइट देगा, ये दिख नहीं रहा होगा शायद आपको, ये क्या करेगा, प्लांट की हाइट देगा। तो इसे मैं लिखता हूं टी, ठीक है, इसे मैं क्या लिखता हूं, टी। टी का मतलब क्या है, टॉल, ठीक है। तो इसका मतलब ये वाला जो जीन है इससे आगे चल के जो प्लांट होगा वो क्या हो जाएगा, टॉल हो जाएगा। तो इसी लोकस पे, ठीक है, लोकस अब समझ में आ रहा है ना क्या बोल रहा हूं, तो होमोलोगस क्रोमोसोम के उसी लोकस पे एक और सेम टाइप का जीन प्रेजेंट होगा जो क्या करेगा, हाइट का ही जीन होगा, जो क्या करेगा, उस प्लांट को हाइट ही प्रोवाइड करेगा, सिंपल सी बात है। तो यहाँ पे भी ये टी है, यहाँ पे भी ये टी है जीन, ठीक है। इसका मतलब ये जीन क्या करेगा, जो ऑर्गेनिज्म है उसको टॉल वाले प्रोटीन बना के देगा और जो भी प्लांट है वो क्या हो जाएगा, टॉल हो जाएगा। इतनी बातें क्लियर है, ठीक है, इतनी बातें क्या है, क्लियर है। वहीं अगर मैं बात करूं किसी दूसरे ऑर्गेनिज्म की, ध्यान दो, ये किसी दूसरे प्लांट का क्रोमोसोम है, ठीक है, ये किसी दूसरे प्ला, प्लांट का क्रोमोसोम है और इसके अंदर भी, इसके अंदर भी क्या प्रेजेंट है, जीन्स प्रेजेंट है, ठीक है, इसके अंदर भी क्या प्रेजेंट है, यहाँ पे जीन प्रेजेंट है। अब इस जीन पे भी सेम लोकस पे, जो लोकस यहाँ प्रेजेंट था ना, उसी लोकस, उसी सेम लोकस पे यहाँ पे भी क्या प्रेजेंट है, कुछ जीन्स प्रेजेंट है जो क्या दे रहे हैं, हाइट का जीन दे रहे हैं, जो क्या दे रहे हैं, उस प्लांट को भी हाइट का जीन दे रहे हैं। बट यहाँ पे हो क्या रहा है, ये जो जीन है ना, ये थोड़े से डैमेज हो चुके हैं, ठीक है। आप कैसे डैमेज हो सकते हैं, चाहे उस उन पे कोई यूवी लाइट पड़ गई हो, ठीक है, या फिर कोई केमिकल्स गिर गए हो, कुछ कार्सिनोजेंस गिर गए हो, जिसके वजह से क्या हो चुके हैं, ये जो जीन हो चुके हैं ये डैमेज हो चुके हैं। इसका मतलब अगर ये जीन डैमेज हो गए, ठीक है, जीन डैमेज होने का मतलब क्या है कि उनकी जो न्यूक्लियोटाइड की सीक्वेंस है वो थोड़ी सी गड़बड़ा गई है, चेंज हो गई है, चाहे वो म्यूटेशन से भी हो सकता है, चाहे वो यूवी लाइट से भी हो सकता है, ठीक है। तो अगर ये थोड़े से क्या हो गए हैं, चेंज हो गए, ठीक है, इतनी बातें समझ में आ रही है। तो इसका मतलब ये जो जीन है, ठीक है, ये जो जीन है ये आगे चल के टॉल हाइट नहीं बना पाएंगे, सही बात है ना, ये उसका प्रोटीन ही नहीं बना पाएंगे। ये क्या बना रहे थे, नॉर्मल जीन बना रहे थे। अगर मैं इसकी बात करूं इसका, तो ये वाले जो थे ये नॉर्मल हाइट का जीन बना रहे थे, ये भी नॉर्मल बना रहे थे और ये भी नॉर्मल बना रहा था, सिंपल सी बात है, जिसके वजह से जो प्लांट था उसकी हाइट क्या हो रही थी, टॉल हो जा रही थी। लेकिन इसके अंदर ये दोनों क्या है, फॉल्टी जीन है, ठीक है, ये दोनों क्या है, फॉल्टी जीन है। तो ये भी आगे चल के क्या बनाएंगे, फॉल्टी प्रोटीन बनाएंगे। ये आगे चल के क्या बनाएंगे, एक फॉल्टी प्रोटीन बनाएंगे। इसको मैं नाम दे देता हूं स्मॉल टी, फॉर एग्जांपल, इसको मैं, इसको भी नाम दे देता हूं मैं स्मॉल टी, ठीक है। ये वाला हो गया स्मॉल टी, ये वाला हो गया स्मॉल टी, मतलब स्मॉल टी स्मॉल टी क्या कर रहे हैं, फॉल्टी जीन बना रहे हैं, दोनों फॉल्टी जीन बना रहे हैं। इसका मतलब इस वाला जो प्लांट है, ये ये जो जीन रहेगा प्लांट के अंदर, उसका हाइट क्या होगा, बढ़ नहीं पाएगा। क्यों नहीं बढ़ पाएगा, क्योंकि इसके अंदर हाइट वाले जो जीन है ना वो क्या हो चुके हैं, खराब हो चुके हैं। इतनी बातें समझ में आ रही है। अब अगर मैं इस प्लांट को फिजिकली देखूं तो ये क्या हो जाएगा, टॉल हो जाएगा, ठीक है। हाइट क्या बोला मैंने, कैरेक्टर। हाइट क्या है, एक कैरेक्टर। अब हाइट क्या हो सकती है, टॉल हो सकती है या फिर शॉर्ट हो सकती है, सही बात है ना। हाइट टॉल हो सकती है या फिर ड्रॉप हो सकती है। तो टॉल या ड्रॉप ये क्या है, उसके ट्रेट्स है, ठीक है, ये क्या है, उसके ट्रेट्स अभी हम लोग ने बात की। लेकिन अगर मैं बात करूं ये ये जो मैं दिखा रहा हूं ना टी और टी, ठीक है, इसमें क्या दिए, small T small T, these are the alleles, ठीक है। इन चीज को हम लोग क्या कहते हैं, अलील्स कहते हैं। मतलब एक ही होमोलोगस, मतलब एक ही क्रोमोसोम के अंदर, होमोलोगस क्रोमोसोम के अंदर जो ये प्रेजेंट हो, जीन प्रेजेंट हो, ठीक है, उन्हें हम लोग क्या कहते हैं, अलील्स कहते हैं। एक और एग्जांपल से मैं आपको समझाता हूं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे एक और प्लांट है, ध्यान से सुनना अभी, एक और प्लांट है यहाँ पे जिसके अंदर भी क्या प्रेजेंट है, क्रोमोसोम, और उस क्रोमोसोम के अंदर डीएनए, ठीक है। अब इस डीएनए के भी, ठीक है, इस डीएनए के भी यहाँ पे वही हाइट वाला जीन प्रेजेंट होगा, यहाँ पे भी क्या प्रेजेंट होगा, वही हाइट वाला जीन प्रेजेंट होगा। लेकिन इसमें जो एक जीन है, ठीक है, इसमें जो एक हाइट वाला जीन है वो क्या है, अच्छा है, जो नॉर्मल प्रोटीन बना रहा है। फॉर एग्जाम्पल ये वाला नॉर्मल प्रोटीन बना रहा है, ठीक है, ये क्या बना रहा है, नॉर्मल प्रोटीन, यानी बड़ा वाला टी, ठीक है, ये क्या कर रहा है, नॉर्मल प्रोटीन बना रहा है, जिससे प्लांट की हाइट क्या होगी, बढ़ेगी। लेकिन वहीं दूसरा वाला जो जीन है ये फॉल्टी है बच्चों, ये फॉल्टी है, ये अच्छा जीन नहीं बना रहा, तो इससे क्या होगी, हाइट बढ़ेगी नहीं, ठीक है, सिंपल सी बात है ना। तो अगर मैं बात करूं ये ऑर्गेनिज्म, तो ये क्या होगा, ये वाला जो क्रोमोसोम होगा ये क्या होगा, ये जो पेड़ होगा ये क्या होगा, टॉल, ठीक है। ये वाला जो पेड़ होगा वो क्या होगा, ड्वार्फ होगा, ड्वार्फ का मतलब होता है छोटा, ठीक है, ड्वार्फ का मतलब क्या होता है, छोटा। तो इसके लिए हम लोग यूज करेंगे कैपिटल स्मॉल टी। क्या यूज किया मैंने यहाँ पे, स्मॉल टी, मतलब इसकी हाइट क्या हुई, बड़ी नहीं। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे एक तो टी है जो क्या कर रहा है, नॉर्मल जीन बना रहा है, जिससे प्लांट की हाइट क्या होनी चाहिए, बढ़नी चाहिए, और दूसरा जीन क्या है, वो फॉल्टी जीन बना रहा है, जिससे आगे चल के प्लांट की हाइट नहीं बढ़ पा रही है। तो यहाँ पे जो जीन हो गए, एक है जीन बड़ा टी, एक है जीन छोटा टी। तो इससे भी, ठीक है, इससे भी जो आगे चल के प्लांट बनेगा ना, वो भी क्या हो जाएगा, टॉल हो जाएगा। क्या हो जाएगा, वो टॉल हो जाएगा, ठीक है। इतनी बात समझ में आई। तो ये जो बड़ा टी छोटा टी है ना, ये जीन्स के टाइप है, इन्हीं जीन्स के टाइप को हम लोग एलील्स कहते हैं। क्या कहते हैं, अलील्स। तो अलील समझ में आ गया, ट्रेट समझ में आ गया, कैरेक्टर समझ में आ गया, ठीक है, इतनी बातें क्लियर है। देखो यहाँ पे क्या क्या समझ में आ गया, अलील समझ में आ गया, सही बात है। अब हम लोग को पढ़ना है होमोजाइगस क्या होता है और हेटेरोजाइगस क्या होता है। ध्यान से सुनो, यहाँ पे जैसा मैंने अभी आपको बताया कि ये वाला जो ऑर्गेनिज्म है, ठीक है, इसके होमोलोगस क्रोमोसोम पे, दोनों क्रोमोसोम पे क्या है, अच्छे जीन प्रेजेंट है, यहाँ पे बड़ा वाला टी प्रेजेंट है, यहाँ पे बड़ा, बड़ा वाला टी प्रेजेंट है, मतलब ये भी नॉर्मल प्रोटीन बना रहा है और ये भी नॉर्मल प्रोटीन बना रहा है। जिस होमोलोगस क्रोमोसोम पे सेम टाइप के जीन प्रेजेंट हो, ध्यान से सुनना, जिस होमोलोगस क्रोमोसोम पे सेम टाइप के जीन्स प्रेजेंट हो उसे हम लोग कहते हैं होमोजाइगस। क्या कहते हैं उसे हम लोग, होमोजाइगस। तो इट इज अ होमोजाइगस, सही बात है, ठीक है। होमोजाइगस का सिंपल सा मतलब क्या होता है कि जिस होमोलोगस क्रोमोसोम पे, ठीक है, सेम टाइप के जीन प्रेजेंट हो, सेम टाइप के, देखो यहाँ पे भी नॉर्मल जीन प्रेजेंट है, यहाँ पे भी नॉर्मल जीन प्रेजेंट है, इसे मैं क्या कहूंगा, होमोलोगस। इसी को ही प्योर लाइन भी कहते हैं, प्योर लाइन, ठीक है। तो प्योर लाइन मतलब क्या है, ये प्योर है, इनके अंदर जो जीन प्रेजेंट है वो भी क्या है, प्योर टॉल वाला प्रेजेंट है। अच्छा बताओ, क्या ये वाला होमोजाइगस होगा? क्या बताओ, होगा ये वाला होमोजाइगस? जरूर होगा, क्योंकि इसके अंदर भी, ध्यान से सुनो, इसके अंदर भी जो दो जीन प्रेजेंट है सेम टाइप के है ना, दोनों डॉट डॉट दे रहे हैं, भले दोनों हाइट नहीं दे रहे हैं, लेकिन जो जीन प्रेजेंट है वो तो सेम ही टाइप के है ना। तो इसको भी हम लोग क्या कहेंगे, होमोलोगस, सॉरी होमोजाइगस, ठीक है, इसको भी हम लोग क्या कहेंगे, होमोजाइगस। लेकिन अगर मैं इसकी बात करूं, ठीक है, तो इसके अंदर एक कैपिटल टी प्रेजेंट है, ठीक है, और एक क्या प्रेजेंट है, स्मॉल टी। तो इसके अंदर अलग अलग, इसके अंदर सेम जीन प्रेजेंट नहीं है, तो ऐसे जीन को, ऐसे अलील्स को हम लोग क्या कहेंगे, heterozygous. What we call, we call it as a heterozygous. इतनी बातें समझ में आ गई, ठीक है। तो ये वाला हेटेरोजाइगस है, ये होमोजाइगस है और ये भी होमोजाइगस है। होमोजाइगस का मतलब क्या कि जिसके अंदर सेम टाइप के जीन प्रेजेंट हो, ठीक है। ध्यान से सुनना ये सारी चीजें, अगर आपको नहीं समझ में आ रही तो थोड़ा सा वीडियो पीछे करके वापस देख लेना, क्योंकि पूरे लेसन के लिए थ्रू आउट द लेसन इसी सारी चीजों पे डिपेंडेंट है। अगर आपको ये सारी चीजें नहीं समझ में आएंगी तो आपको आगे का लेसन भी नहीं समझ में आएगा। जैसे मैंने अभी आपको बोला था ना कि ये इन्हीं सारी बातों में मेंडल बात करने वाला है, ठीक है, इन्हीं सारी लैंग्वेजेस में मेंडल बात करने वाला है। तो अगर आपको उसकी भाषा नहीं समझ में आएगी तो आपको उसका एक्सपेरिमेंट भी अच्छे से समझ नहीं आएगा। तो ध्यान से सुनिएगा, ठीक है, ये सारी चीजें समझ में आ गई। आ जाओ नेक्स्ट बात करते हैं।
कौन कौन सी बातें हो गई, होमोजाइगस क्या होता है और हेटेरोजाइगस क्या होता है, ये दोनों मैंने हम मैंने पढ़ लिया। जीन आपको पता ही है क्या होता है, जीन का मतलब क्या होता है, सबको पता है ना कि डीएनए का वो पार्ट, ठीक है, डीएनए का वो पार्ट जो आगे चल के कंप्लीट आरएनए बना दे, ठीक है, डीएनए का वो पार्ट जो आगे चल के क्या कर दे, एक कंप्लीट आरएनए बना दे, उसे हम लोग क्या कहते हैं, जीन, ठीक है। अब दो चीजें प्रेजेंट है, दो चीजें पता करनी है हम लोग को, डोमिनेंट और रिसेसिव क्या होता है। यहाँ पे देखो इस वाले एग्जाम्पल पे आ जाओ, ये वाला मैं मिटा देता हूँ ये सारी चीजें, ठीक है, ओके, ठीक है, ये सारी चीजें मिटा दी मैंने। अब देखो इस वाले एग्जाम्पल पे आ जाओ, यहाँ पे क्या था, एक जो जीन था वो फॉल्टी था, ठीक है, एक जीन क्या था, फॉल्टी था, वो आगे चल के हाइट वाला जीन, हाइट वाला प्रोटीन नहीं बना रहा, जिससे आगे चल के जो हार्मोन है या हम लोग बोल सकते हैं जो प्रोटीन है वो अच्छे नहीं बन रहे, जिसके वजह से टॉल नहीं होगा प्लांट, ठीक है। और वहीं दूसरे साइड पे क्या हुआ, एक नॉर्मल जीन प्रेजेंट है जो आगे चल के नॉर्मल प्रोटीन बना रहा है, ठीक है, नॉर्मल प्रोटीन, सही बात है, ये क्या बना रहा है, नॉर्मल प्रोटीन बना रहा है। लेकिन जब ये दोनों क्रोमोसोम मिले और जो प्लांट आया, ठीक है, वो क्या मैंने बोला, वो तो टॉल हो गया भाई, वो क्या हो गया, टॉल हो गया। मतलब इन दोनों क्रोमोसोम में, ठीक है, इन दोनों क्रोमोसोम में जब लड़ाई हुई, एक बोला मैं टॉल करूंगा, एक बोला मैं ड्वार्फ करूंगा, लेकिन उसमें से एक क्रोमोसोम क्या हो गया, जीत गया, ठीक है, एक क्रोमोसोम क्या हो गया, जीत गया, और दूसरा वाला क्या हो गया, हार गया। समझ में आ रही है बात, ठीक है। एक क्या बोल रहा था मैं टॉल करूंगा क्योंकि ये नॉर्मल प्रोटीन बना रहे हैं, एक क्या बोल रहा है मैं ड्वार्फ करूंगा भैया क्योंकि मेरे पास कोई प्रोटीन ही नहीं है, प्रोटीन बन रहा है लेकिन फॉल्टी प्रोटीन बन रहा है, टॉल वाला प्रोटीन नहीं बन रहा है। तो इसका मतलब ये जो नॉर्मल वाला जीन था इसने क्या किया, इसके ऊपर डोमिनेट कर दिया, ठीक है, इसके ऊपर क्या किया, ये जो स्मॉल वाला टी था इसके ऊपर क्या कर दिया, वो डोमिनेट कर दिया। इसका मतलब यहाँ पे जो कैपिटल टी है, ठीक है, बहुत जो कैपिटल टी है वो क्या है, एक डोमिनेंट कैरेक्टर है। कौन सा कैरेक्टर है, डोमिनेंट। डोमिनेंट मतलब समझते हो ना, जो किसी दूसरे के ऊपर डोमिनेट कर जाए, जैसे ये होती है ना फाइटिंग्स होती है लोगों की, ठीक है, तो जब ये एक मारने लगता है दूसरे वाले को तो हम लोग बोलते हैं ना यार ये इसके ऊपर डोमिनेट कर रहा है। इसका मतलब क्या है कि यहाँ पे जो बड़ा वाला टी है वो क्या कर रहा है, अपना कैरेक्टर शो कर रहा है और दूसरे वाले के कैरेक्टर को सप्रेस कर दे रहा है, सही बात है, ठीक है। तो जो बड़ा वाला कैरेक्टर है जिसका कैरेक्टर दिख रहा है उसको हम लोग क्या कहेंगे, डोमिनेंट, और जो छोटा वाला कैरेक्टर है मतलब जिसका कैरेक्टर नहीं दिख रहा है, जिसका कैरेक्टर सप्रेस हो गया है, उसे हम लोग कहेंगे रिसेसिव। इतनी बातें समझ में आई, ठीक है, इतनी बातें समझ में आई। तो हम लोग को यह भी पता चल गया कि डोमिनेंट क्या होता है और रिसेसिव क्या होता है। तो अगर आपको ये सारे टर्मिनोलॉजी समझ में आ गए हैं, ठीक है, तो हम लोग मेंडल का एक्सपेरिमेंट इजीली पढ़ सकते हैं और इजीली हम उसे समझ में आ समझ सकते हैं, ठीक है। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। जो मेंडल का एक्सपेरिमेंट है वो हम लोग नेक्स्ट वीडियो से स्टार्ट करने वाले हैं, ठीक है। तो अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक जरूर से कर देना और सब्सक्राइब जरूर से कर देना और जो बेल आइकन है उसको ऑल पे सेट कर देना ताकि जब हम लोग नेक्स्ट वीडियो अपलोड करें तो आपको सबसे पहले नोटिफिकेशंस मिल जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए कीप स्टडिंग।